हरी बोल हरी बोल हरी बोल जै जै शी रादे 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 ब्रच पास करा दे जै जै शी रादे हरी बोल हरी बोल नहीं लागे कोई मोल सुबह शाम दिन रात हरी बोल हरी बोल हरी बोल मित्रो आप सब कर सका आप सब का दोस दासों का दास आपका अपना दास दीपक एक पर फ आज नया हरी भाव लेते हैं, जी हां मुझे हरी नाम से प्यार हो गया, इसलिए हरी भाव सदम मेरे मन में उत्पन होते रहते हैं, श्री हरी मुझे किरपा करते रहते हैं, कभी राम के, कभी हरी नाम के, कभी लक्ष्मी नराहिन के, कभी मेरे गोविंद के, गोबाल के भाव यह बहुत सुन्दर भाव आज दास के मन में वता रहा और यह दास आज आपको सुना रहा है सबसे पहले मेरा यूटूब चैनल शिरी हरी का दास दीपक शिरी हरी का दास दीपक इस पर जाईए रेडवाला सस्क्राइब करके बेल आइकन और वीडियो को दबाए ताकि मेरी स शिरी है मेरे सीता राम राधा गोविंद है तो उसका आप अनंद लिए तो शिरी हरी का ही नाम जबते रहा है क्योंकि दुनिया के हर रिष्टे जूटे है और आज भाव यही जीवन की सच्चाई का है देखो मैं आपको फिर बोलता हूं हरी नाम से सच में I love हरी नाम तो आईए दुनिया में लेते हैं सब दुख हैं और दुखी क्यों है क्योंकि दुनिया के जूटे रिस्तों में फस गया है इनी रिस्तों की चाहत में तुमने अपना ये जीवन अनमोल जीवन बरबात करा विया तो आईए एक सच्चाई से अब गत कराता हूं कान में तू है बिल्कुल हमी अपने दुख के कारण है कोई और हमारा दुख का कारण ही है जो हम बोक्या है उसका प्रारदी भुगत रहें कष्ट पीड़ा जो भी आती है कष्ट पीड़ा चोट दर्द अपनों से लड़ाईया यह सब हमारे कर्मों का फल है मैं हसके इसलिए बताता हमने पॉजिटिव कर दिये तो आईये हसते रहिए बहुत संदर भाओ कान में एंड़ फिरी लगा दीजिए और बड़े ध्यान से सुनिएगा एक एक शब्द सच्चाई से आपको अवगत कराएगा तेरे दुख का कारण तु है जो तु दुख ये भोग रहा अब भी तेरा कुछ नहीं बिगडा आजा हरी शर्ण में आज तेरे दुख का कारण तु है जो तु दुख ये भोग रहा तेरे दुख का कारण तु है देखिये ये एक सच्चाई है इससे आप जुटला नहीं सकते मैंने बताया ना यही एक सच्चाई है मुझे समझ आ गई इसलिए मुझे गोविंद से प्यार हो गया क्योंकि गोविंद की शर्णागती में ही सब दुखों से छुटकारा है इसलिए हम गोविंद के ये दास तो गोविंद के आनंद में आनंदित रहता है और सबको जगाता रहता यही कह के तेरे दुख का कारण तु है जो तु दुख ये भोग रहा अब भी तेरा कुछ नहीं बिगड़ा आजा हरी शर्ण में आ तेरे दुख का कारण तु है हरी बोल हरी बोल यही जीवन की सच्चाई है और अंत्रे पर ध्यान दीगा ध्यान दीजेगा अंत्रे पर शिरी हरी से जोड ले नाता हरी ही सात निभाते हैं दुख में कोई सात न देता जूटे रिष्टे नाते हैं यह याद रहना एलाइन की सिरी हरी ही सात निभाते हैं और दुख में कोई सात नहीं देता यह बात समझ लेना हरी ने उसको संभाला है जिसने ठामा हरी का दामन हरी ने उसको संभाला है तेरे दुख का कारण तु है जो तु जग में भोग रहा तेरे दुख का कारण तु है यही सच्चाई है हरी का दामन ठाम लो हरी हर संकट दुख पीड़ा से निकाल देंगे यह मेरी खुद की अजमाई भी बात है तबी तो गोविंद की अनंद में अनंद रहता हूं मस्त राम मस्ति में आग लगे पापो की बस्ती में तूने ही दुनिया में आकर शीरी हरी से किनारा किया यही सच्चा ही है हम दुनिया में आके भोगों में पढ़ जाते हैं मैं मेरे में पढ़ जाते हैं जूटे रिस्तों में फ़र जाते हैं हर रिष्टों में फस जाते हैं, लेकिन हरी से जूट मूड भी प्यार नहीं करते हैं, किनारा कर लेते हैं तूने ही दुनिया में आकर, शिरी हरी से किनारा किया रिशुतों संग तूने प्रीत लगाई, भोगों से यारा ना किया बहुत महत्पून लाइन बल भी मैंने ये रिश्टो संग तुने प्रीत लगाई ये सब रिश्टे मेरी बीबी मेरे बच्चे मेरा यार मेरा दोस्त कोई नहीं है सब मतलब के हैं और इनी में पढ़कर माया में फसकर तुने भोगो साथ दोस्ती कर ली और ये ही भोग तेरे दुख का पतन का कारण बने रिश्टो संग तुने प्रीत निभाई भोगो संग याराना किया ये ही आराना तेरे सब पापो का कारण ही बना ये ही आराना तेरे सब पापो का कारण ही बना तेरे दुख का कारण तू है तू सुन ले जग में जरा तेरे दुख का कारण तू है तू सुन ले जरा हरी बोल हरी बोल हरी बोल नहीं ला गया कोई मोल सुबह शाम दिन रात हरी बोल हरी बोल हरी बोल तो तेरे दुख का कारण तू है जो तु जग में भोग रहा, ये तु सुन ले ज़रा, कि तेरे दुख का कारण तु है, जो तु जग में भोग रहा, और ये बात सुन ले ज़रा, ये आप सबको मैंने सुनाई है, तो हमें कोई कश्ट नहीं देता, हम ही फज जाते हैं, यारी में, दोस्ती में, बाई अभी मैं थोड़े दिनों पहले कुछ लोगों से मिला उनकी प्रीत ऐसी लगी वे रिस्तों में कि वही सब कुछ है अरे मैंने का ना समझो मन में तो हसी आ रहती है वो उनकी मुर्गता देखे क्योंकि जब से गीता जी पड़ली स्रीकिशन का ग्यान मिला समझ आ गिया जिकत का हर रिस्ता मित्या जूटे है तो सोच र Otherwise किस लिए कर हो इस लिए जो जा चुका वह तो रिस्तभा ख़तम करके अगली जी नहीं अगर आपको कोई पूजा पाठ के इस तरह से अपने नाम की पूजा करवा अपने पापों से मुक्ति पाके दुवारा ये श्कीरती ले सकते हैं अपने आपको अमर करवा सकते हैं लेकिन अमर तो यहां कोई हुआ नहीं तो यह बात आप समझ लो कि जब तक आप नाम जप नहीं करोगे माला नहीं जपोगे तब तक आपको पापों से मुक्ति नहीं मि जड़के की बात भाई-भाई अपनी उलादों के लिए लड़ रहे हैं आज की कलियों में देख लो बेटे ही अपने बाप को वृदधा आश्र में छोड़के बैठें और भाई भाई के लिए कुछ न कुछ करते रहते हैं ऐसे ऐसे मेरे भाई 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 हैं ऐसे ऐसे भी लोग भी हैं जो बुज़ुर्ग हैं में से बात करते हैं कि दीपक मेरे मिरे से बोलते हैं दीपक भाई के पास मुझे पता पैसे ने उसका काम नी चला तो मैं उसको चुपचाप कमर में गया और पैसे दिवाली पे भाई तिर गो जुड़त होगी ऐसे भाई भ किसी का नहीं हुआ, जिसने पाप के पैसेओं को छुआ, वो धुआंधुआ हुआ ठीक है, माया मतलब भ्रम, माया मतलब पाप तुम सोचते हैं, तुम लग पती हो, तुम करोड पती तुम कमारें, नहीं, माया तुमसे अपनी गुलामी करवारी, तबी तो माया तुम्हारी बुद्धी हर के सारी भोगवासना पाप की गुले में लाती है और तुम्हारे कर्मों से जो पाप बनता है पाप का उसर्दन से जो दुख बनता है फिर आप भुगत दे हो यार रखना, इसलिए परमात्मा के घर में ना देर है, ना नधेर है समझे, मैंने पहले बताया था नरायन के श्री हरी की अदालत में ना कोई वकील होता है और ना वाज जमानत होती महां गोविंधी जज हैं और गोविंधी गवाएं क्योंकि हमारे अंदर आत्मा के बगलवाले सीट परमात्मा की है वो साक्षी भाव में हमारी हर रिकॉर्डिंग नोट कर रहें तो अब भी वक्त है जाग जाओ श्री हरी का दावन ठाम लो ये मुर्को भाई भाई होकर भाई भेन होकर जिस जायजाद के पीछे लड़े वो जायजाद भी ही छोड़के जाओगे अरे उस मा की कोक की इजद कर लो जिससे तुम उत्पन हो क्यों पैसो के लिए उस कोक को बननाम कर रहे हो ये मुर्क जाइलो तुम भाई भाई की नहीं हो तो तुम्हारी उलाद तुम्हारी कैसे जाएगी और अकड़ तुम्हारा उलाद तुम्हारा कुछ करेगी तुम सोचो तुमने अपने पित्रों के लिए क्या किया आस तक नहीं किया ये सिर्भ दिखावा है मरने के बाद आप तेर्मी पे पैसे उड़ाते हो, एक बाद बता दू, तेर्मी करना, तेर्मी का भोज, सिर्फर सिर्फ ब्रहमणों खाने का अधिकार है, लोग उसकी पार्टी करते हैं, विड़ी विशाल, अरे पिता के मरने पर तेर्मी, कोई भी संसकार में आती, 16 संसकार के अंदर, 16 संसकार के अंदर, कोई भी ये तेर्मी का भोज नहीं आता, और जो कोई किसी की तेर्मी खाने जाता है, वो उस दिन अपने अप पुन्ये खतम करता, उसको पाप लगता है, तेर्मी खाना भी पाप है, तेर्मी खिलाना भी पाप है, तो इसलिए सोफ समझ के जाना, आगे और सास्तर की मानना याद रहे मैंने बीड़ो भी बनाते ना आप मत मानों चलान तो आपके घर में आएगा आप अपनी मन की चलाओ लाल बत्ती क्रास करो सील बैल मत लगाओ ट्राफिक पुलीस का जो कैमरा इसे डीवी नहीं चला चलान रिकॉरडिंग वरी चलान दो घर में आ रहा है वैसी परमातमन्दा रिकॉरडिंग कर रही है और चलान दुख तकलीप के रूप में हमारे कर्मों में एड होता जा रहा है अच्छी बात लगे तो शेर करना बड़ सब पे दासर जुड़ने के लिए 921-238-2938 921-238-2938 पे राधे-राधे कर दीजे अपना नाम डाल दीजे फिर बता रहा हूं मैं voice message में परिच्चे लेता हूं चो इस तरी हो प्रूष मेरे क्या हर संद्र के जो अच्छे बाओं जन जन तक पचाओ वीडियो के रुप में फेस्बुक के रुप में अरे इसका सही यूज करो सही यूज करो सनाता अंधरम का परचार करो दास का जैसे नियम है घर घर शिरी किशन हर मन सिरी किशन घर-향, घर सरी किशन, हर मन सरी किशन, संपूर्ण विश्म, सनातन धर्म का परचम फ्लान अगर कर शरी किशन, मेरे गोविन सीताराम हरी नराएं, मेरे शिरी हरी को राधा गोविन को पचाना है, तो दास का यूटूब चैनल, शिरी हरी का दास दीपक, इस पर रिये रेड़ प्रभु ने मुझे जगाया मैं तुम्हें घर घर श्री किष्ण और मन्सरी किष्ण इसी उद्रेश्य के साथ यह दास जीता चलिए 26 जनुवेर का दिन इवर फिर आपको बहुत-बहुत मुबारों को गंतन दिवस्की बहुत-बहुत बदाई है और आपका दिन शूब हो श इंदास रहो गोवित की मस्ती में जकास रहो शीरा दे खुश रहो